प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने आपात काल के दिनों को याद करते हुए कहा कि भारतियों ने लोगतंत्र को बहाल करने के लिए आपात काल को लोगतंत्रिक तरीके से हराया दुनिया में ऐसा कोई और धारन मिलना मुश्किल है मन की बात कारिकरम में देशवासियों को संबोधित करते हुए पीम मोधी ने कहा कि देश के एक ऐसे जन आंदोलन की चर्चा करना चाहता हूँ जिसका देश के हर नागरिक के जीवन में बहुत महत्व है पीम ने कहा कि बर्सों पहले जून 1975 में देश में एमर्जेंसी लगा दी गई थी प्रधान मंतरी ने कहा कि मैं आज के युवाओं को यह बताना चाहता हूँ कि आपके माता पिता के जीने का अधिकार छीन लिया गया था उसमें से एक अधिकार सम्विधान के आटिकल 21 के तह चाहिए आने वाली पीडियों कोई से याद रखना चाहिए मेरे प्यारे देश्वाशियों नमस्कार मन की बात के लिए मुझे आप सभीके बहुत सारे पत्र मिले हैं सोचल मीडिया और नमो आप पर भी बहुत से संदेश मिले हैं मैं इसके लिए आपका बहुत आभारी इस कारकम में हम सभी की कोशिश रहती है कि एक दूसरे के प्रेणादाई प्रयासों की चर्चा करे जनांदोलन से परिवर्तन की गाथा पुरे देश को बताए इसी कड़ी में मैं आज आप से देश के एक ऐसे जनांदोलन की चर्चा करना चाहता हूँ जिसका देश के हर नागरिक के जीवन में बहुत महत्पा है लेकिन उससे पहले मैं आज की पीडी के नवजवानों से 24-25 साल के युवाओं से एक सवाल पूछना चाहता हूँ और सवाल बहुत गंबीर है और मेरे सवाल पर जुरूर सोचिए क्या आपको पता है कि आपके माता पिता जब आपकी उम्र के थे तो एक बार उनसे जीवन का भी अधिकार छिल लिया गया था आप सोच रहे होंगे कि ऐसा कैसे हो सकता है ये तो असंबव है लेकिन मेरे नवजवान साथियों हमारे देश में एक बार ऐसा हुआ था ये बरसों पहले 1975 की बात है जून का वही समय था जब एमर्जन्सी लगाई गई थी आपात का लागू किया गया था उसमें देश के नागरिकों से सारे अधिकार छिन लिये गए थे उसमें से एक अधिकार सम्विधान के आर्टिकल 21 के तहत सभी भारतियों को मिला राइट टू लाइफ एंड परसनल लिबर्टी भी था उस समय भारत के लोकतंत्र को कुचल देने का प्रयास किया गया था देश की अधालते हर समयधानिक संस्ता प्रेश सब पर नियंत्रन लगा दिया गया था सेंसर्शिप की ये हालत थी कि बिना स्विक्रूति कुछ भी छापा नहीं जा सकता था मुझे आध है तब मशूर गायक किसोर कुमार जी ने सरकार की भावाई करने से इनकार किया तो उन पर बेन लगा दिया गया रेडियो पर से उनकी एंट्री हटा दी गई लेकिन बहुत कोशिशों हजारों गिरपतालियों और लाखों लोगों पर अत्याचार के बाद भी भारत के लोगों का लोग तंत्र से विश्वास डिगा नहीं रती वर नहीं डिगा भारत के हम लोगों में सद्यों से जो लोग तंत्र के संसकार चले आ रहे हैं जो लोगतांत्रिक भावना हमारी रग-रग में है आखिर कर जीत उसी की हुई भारत के लोगों ने लोगतांत्रिक तरीके से ही इमर्जन्सी को हटा कर वापस लोगतंत्र की स्थापना की ताना साही की मानसिक्ता को ताना साही बृत्ती प्रवृत्ती को लोगतंत्रिक तरीके से पराजित करने का ऐसा उधारन पूरी दुनिया में मिलना मुश्किल है इमर्जन्से के दौरान देश वासियों के संगर्स का गवा रहने का साजेदार रहने का सवभाग्य मुझे भी मिले था लोगतंत्र के एक सैनिक के रूप में आज जब देश अपनी आजहादी के 75 वर्ष का परव मना रहा है अमरित महोत्सों मना रहा है तो आपात काल के उस भयावध दौर को भी हमें कभी भी भूलना नहीं चाहिए आने वाली पीडियों को भी भूलना नहीं चाहिए अमरित महोत्सों सैक्डो वर्षों की गुलामी से मुक्ति की विजे गाता ही नहीं बलकि आजहाजी के बाद के 75 वर्षों की यात्रा भी समेटे हुए हैं इत्यास के हर अहम पड़ाव से सिखते हुए ही हम आगे बढ़ते हैं मेरे प्यारे देशवासियों हम में से शाहिद ही कोई ऐसा हो जिसने अपने जीवन में आकास से जुड़ी कलपनाई न की हो बच्पन में हर किसी को आकास के चान, तारे, उनके कहानिया आकरसित करती हैं युवाओं के लिए आकास चुना सपनों को साकार करने का परियाय होता है आज हमारा भारत जो इतने सारे ख्षेत्रों में सफलता का आकास चुर रहा है तो आकास या अंतरीक इससे अचुता कैसे रह सकता है बीते कुछ समय में हमारे देश में स्पेस सेक्टर से जुड़े कई बड़े काम हुए है देश की इनी उपलब्दियों में से एक है इन स्पेस नाम की एजन्सी का निर्माण एक ऐसी एजन्सी जो स्पेस सेक्टर में भारत के प्राइवेट सेक्टर के लिए नए अवसरों को प्रमोट कर रही है इस सुरुआत ने हमारे देश के युवाओं को विशेश रुप से आकरशित किया है मुझे बहुत से नवजवानों के इस से जुड़े संदेश भी मिले हैं कुछ दिन पहले जब मैं इन स्पेस के हेड़कवाटर के लोकारपन के लिए गाया था तो मैंने कई युवाँ स्टार्टप्स के आइडियाद और उत्सा को देखा मैंने उनसे काफी देर तक बात्चित भी की आप भी जब इनके बारे में जानेंगे तो हैरान हुए बिला नहीं रह पाएंगे जैसे कि स्पेस स्टार्टप्स की संख्या और स्पीर को ही ले लीजे आज से कुछ साल पहरे तक हमारे देश में स्पेस सेक्टर में बारे में कुछ सोचता तक नहीं था आज इनकी संख्या सो से भी ज़्यादा है या सभी स्टार्टप्स ऐसे ऐसे आइडिया पर काम कर रहे हैं जिनके बारे में पहले या तो सोचा ही नहीं जाता था या फिर प्रावेट सेक्टर के लिए असंभव माना जाता था उधान के लिए चेन्नेई और हैदराबाद के दो स्टार्ट अपस है अगनीकूल और स्काइरूट ये स्टार्ट अइसे लाँच वेहिकल विक्सित कर रही है जो अंतरीक्ष में छोटे पेलोर्स लेकर जाएंगे इससे स्पेस लाँचिंग की कीमत बहुत कम होने कानुमान है ऐसे ही हैदराबाद का एक और स्टार्ट अप त्रू स्पेस सेटेलाइट डिप्लोयर और सेटेलाइट के लिए हाइट टेकनलोरजी सोलर पैलर्स पर काम कर रहा है मैं एक और स्पेस स्टार्ट अप दिगंतरा के तनवीर एहमत से भी मिला था जो स्पेस के कच्चरे को मैप करने का प्रयास कर रहे है मैंने उन्हें एक चैलेंज भी दिया है कि वो ऐसी टेकनलोजी पर काम करें जिसे स्पेस के कच्चरे का समाधान निकाला जा सके दिगंतरा और द्रूप स्पेस दोनों ही तीस जुन को इस्तरों के लॉंच वहिकल से अपना पहला लॉंच करने जा रहे है हमेशा की तरह इस बार भी मन की बात के जरिये आप सभी से जुड़ने का यह अनुभव बहुती सुखद रहा हमने देश वास्चों के सफलताओं और उपलब्दियों की चर्चा की इस सब के बीच हमें कोरोना के खलाब सावधानी को भी धान रखना है हाला की संतोष की बात है कि आज देश के पास वैक्सिन का व्यापक सुरक्षा कबज मौजूद है हम दो सो करोड वैक्सिन डोज के करीब पहुँच गए है देश में तेजी से प्रिकोशन डोज भी लगाई जा रही है अगर आपकी सेकंड डोज के बाद प्रिकोशन डोज का समय हो गया है तो आप ये तीसरा डोज जुरूर लें अपने परिवार के लोगों को खासकर बुज़ोरकों को भी प्रिकोशन डोज लगवाए हमें हाथों के सभाई और मास जैसी जरूरी सावधानी भी बरतनी ही है हमें बारिस के मौसम में आज पांस गंदगी से होने वाली बिमारियों से भी आगहा रहना है आप सब सजग रहिए स्वस्त रहिए और ऐसी ही उर्जा से आगे बढ़ते रहिए अगले महिने हम एक बार फिर मिलेंगे तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार सब इस्वे वर्ष में आपकी लोग पुरे समाचार पत्र इंडिया दर्पन का परवीर आप रिश्त रहें अपने शित्र खबरें और अधिक खबरों के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल दैनिक इंडिया दर्पन को अभी सब्सक्राइब करें और नॉटिफिकेशन के लिए बैल आइकन को प्रेस करना ना भूले आप हमारे यूट्यूब चैनल आप हमारे यू Hillary पूलेव करो मारे यूटम under